सबसे पहले दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स। इन दिनों में जहां पर भी कैंप लगे हैं, जहां पर भी फ़ोन वितरित किए गए हैं, वहां पर दो ही फ़ोन दिखाई दे रहे हैं। पहला Realme C30s जिसके बारे में हमने कल बात की थी, दूसरा MI का Redmi A2। ये दो फ़ोन ही वितरित किए जा रहे हैं। अब तक हमें कोई भी ऐसा फ़ोन दिखाई नहीं दिया है जो ओवर प्राइज्ड हो, यानी कि सरकार ने कहा है कि अगर आप अपनी जेब से पैसे खर्च करके अच्छा फ़ोन लेना चाहे तो आप ले सकते हैं, यानी कि खुद से पैसे आप लगा सकते हैं और दस पंद्रह हज़ार का, बीस हज़ार का आप फाइव जी फ़ोन भी ले सकते हैं। लेकिन ऐसा एक भी व्यक्ति दिखाई नहीं दिया है जिसने ऐसा फोन लिया हो। क्या आपको दिखाई दिया है? क्या आपने अपने नज़दीकी कैंपों में ये देखा है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दूसरी सबसे बड़ी अपडेट ये कि ज़्यादातर जो सिम वितरित किए जा रहे हैं वो वोडाफोन के हैं। मैंने कई कैंपों के फुटेज निकाले और वहां पर चेक किया तो वहां पर वोडाफोन के ही सिम दिखाई दे रहे हैं। तो ये दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बाकी यहाँ पर लोगों का यहाँ तक कहना है कि वहाँ पर सिर्फ दो ही प्रकार के फ़ोन दिखाई दे रहे हैं और बाकी फ़ोन नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर आपको इन दोनों में से फ़ोन लेना पड़ेगा, ऐसा कई लोगों का कहना है। लेकिन अगर आप इन दोनों में से बेस्ट पूछो तो यहाँ पर आपको MI वाला जो फ़ोन है Redmi A2 वो फ़ोन लेना चाहिए, क्योंकि इस मोबाइल के रियर में डुअल कैमरा सेटअप है, यानी कि साधारण भाषा में दो कैमरे हैं पीछे की साइड, और जो Realme वाला है उसके पीछे की साइड एक कैमरा है। बाकी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, दोनों ही फ़ोन इस प्राइस पॉइंट में बढ़िया है। बाकी दोनों में दो जी बी रैम आपको देखने को मिलता है और बत्तीस जी बी के करीब मेमोरी देखने को मिलता है, जो कि एक साधारण एक सिंपल फ़ोन है। कल भी मैंने आपको बताया था, अगर आप एक्सपर्ट हो और गेम वगैरह खेलना चाहते हो, ज़्यादा हाई फाई काम करना चाहते हो तो वो सब इनमें नहीं होगा। ये एक गृहिणी के लायक ही फ़ोन है। अगर आप इसमें ज़्यादा व्हाट्सअप या फिर ज़्यादा फेसबुक भी यूज़ करोगे तो मेरे हिसाब से ये फ़ोन हैंग करने लगेंगे। खैर छोड़ो, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर internet plan की बात हो रही है कि सरकार फ्री में internet plan दे रही है, इंटरनेट कनेक्टिविटी भी फ़ोन के साथ में दे रही है। तो internet plan जो सामने आया है वो बीस जी बी डेटा वाला सामने आया है।
घोषणा मैंने की थी बजट के अंदर, वो आज मूर्त रूप लेने जा रही है। ये हमारी सरकार की बहुत बड़ी खूबी है, जो वादे हम करते हैं वो निभाते भी हैं। मुझे खुशी है कि आज हम लोग छह हजार आठ सौ रुपये प्रति मोबाइल इंक्लूडिंग उसका ट्वेंटी जीबी का डाटा भी डाल रहे हैं उसके अंदर।
अब लोग बीस जीबी का नाम सुनकर उछल रहे होंगे कि बीस जीबी तो ख़त्म ही नहीं होगा। तो दोस्त बीस जीबी आपको एक दिन का नहीं महीने का मिल रहा है। जी हाँ, बीस जीबी इंटरनेट आपको मिलेगा एक महीने का, और शायद बताया जा रहा है कि नौ महीने का आपको internet plan इस फ़ोन में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जिस तरह से आजकल लोग फ़ोन यूज़ करते हैं, Instagram रील, यूट्यूब शॉर्ट्स वगैरह देखते हैं, तो बीस जीबी एक दिन में खर्च करने की हिम्मत रखते हैं लोग। आपकी क्या राय है? बाकी वॉइस कॉल अनलिमिटेड मिलेगी, आप जितनी चाहे बातें कर सकते हैं। एक सबसे बड़ा सवाल जो पिछले वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछा गया था कि ये जो फ़ोन है वो हम बाहर से ले सकते हैं या नहीं, हम हमें कैंप जाने की क्या ज़रूरत है, सरकार हमारे खाते में पैसे डाल रही है, हमारे वॉलेट में पैसे डाल रही है, तो हम बाहर से ये फ़ोन क्यों ना खरीद लें और सरकार हमारे खाते में पैसे डाल देगी। क्या हम पैसे ही ले सकते हैं, फ़ोन खरीदना ज़रूरी भी है या नहीं? तो यहाँ पर मैं आपको अगर बताऊँ तो पिछला फ़ोन आपको याद होगा जब वो जियो वाले फ़ोन मिले थे तो उसमें लोगों के खातों में पहले पाँच सौ पाँच सौ रुपये भेजे गए थे। उसके बाद जिन्होंने फ़ोन लिया और उसमें जन आधार कार्ड वो भामाशाह था उस टाइम वो रजिस्टर किया, उसके बाद छः सौ रुपये के करीब उनके खातों में और आ गए और जिन्होंने नहीं लिया उनको सिर्फ पाँच सौ रुपये मिले। तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने फ़ोन लिया ही नहीं, उन पाँच सौ से ही काम चला लिया। तो अब इसमें ऐसा सिस्टम नहीं है, इसमें तो आपको फ़ोन लेना ही पड़ेगा। अगर आप ये चाहते हो कि हम अड़सठ सौ रुपये लेके रख लें तो ऐसा कुछ नहीं होगा मेरे दोस्त, आपको पहले फ़ोन लेना होगा। अब क्या सिस्टम रखा है थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। कैंप में क्या होगा कि पहले आपको फ़ोन लेना होगा, फ़ोन में वो सिम वगैरह आपके नाम से इंस्टॉल होगा और सिम भी वहाँ पर नया मिलेगा। अभी आपके पास जो सिम है वो नहीं चलेगा, तो वहाँ पर सिम वगैरह वो सारा सिस्टम करके और फ़ोन तैयार करके आपको दिया जाएगा और उस फ़ोन में वहाँ पर एक ऐप डाउनलोड किया जाएगा, एक वॉलेट ऐप डाउनलोड किया जाएगा और उस ऐप में डीबीटी के माध्यम से सरकार तुरंत उसी वक्त अड़सठ सौ रुपये ट्रांसफ़र करेगी। वो पैसे आपके खाते में नहीं आएंगे, उस वॉलेट में आएंगे और उस वॉलेट से वो पैसे वहीं के कर्मचारी, उस कंपनी के कर्मचारी वो निकाल लेंगे, यानी उस कंपनी के पास चले जाएंगे जिस कंपनी का आपने फ़ोन लिया है। समझ गए? तो यहाँ पर इस तरह से ये सारा सिस्टम होने वाला है। ये पैसे आपके हाथ में नहीं आएंगे, आपके खाते में नहीं आएंगे, आपको पहले फ़ोन लेना होगा। आपको अपनी जेब से एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप वहाँ से फ़ोन खरीदेंगे, वॉलेट ऐप इंस्टॉल किया जाएगा, उसमें सरकार पैसे डालेगी, पैसे कंपनी ले लेगी, आपको फ़ोन मिल जाएगा। ये प्रोसेस रहेगा, आप बाहर से फ़ोन नहीं खरीद सकते। और अगर आप सिर्फ पैसे रखने की सोच रहे हो तो ऐसा नहीं हो पाएगा मेरे दोस्तों। मुझे तो डर है कि कहीं यही फ़ोन मजबूरी में ना खरीदना पड़ जाए। जैसे कि अगर कोई ये चाहता है कि अड़सठ सौ रुपये सरकार दे रही है और हम अपनी जेब से कुछ एक्स्ट्रा पैसे डाल के और कुछ अच्छा फ़ोन ले लें और वो अच्छा फ़ोन आपको कैंप में मिले ही ना, तो मजबूरी बन जाती है कि आपको यही फ़ोन लेना पड़ेगा। तो ऐसा ना हो तो बढ़िया है। बाकी अभी तक जैसा पता चल रहा है कि कोई बढ़िया फ़ोन वहाँ पर कैंपों में दिखाई नहीं दे रहा है, ये दो फ़ोन ही ज़्यादातर दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको दिखाई दिया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगेन बता दूं, अगर आप अपनी जेब से पैसे खर्च कर सकते हैं तो आपको फाइव जी स्मार्टफोन ही लेना चाहिए, क्योंकि अभी फाइव जी आ ही गया है, दिवाली तक सब जगह पर आ जाएगा और फाइव जी आने के बाद फोर जी के क्या हाल होने वाले हैं वो आप सभी को पता है। लोगों का एक सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि क्या पैन कार्ड कंपलसरी है, बिना पैन कार्ड के क्या फ़ोन नहीं मिलेगा? तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्त, पैन कार्ड कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो भी आपको आसानी से फ़ोन मिल जाएगा। हालांकि कैंप में आपसे कुछ एक्स्ट्रा फॉर्म वगैरह लिए जा सकते हैं, जैसे फॉर्म सिक्सटी वगैरह पर साइन करवाए जा सकते हैं। तो अगर आपके पास पैन कार्ड है या फिर अगर आप बनवा सकते हो, सौ दो सौ रुपये लगा सकते हो, तो आप पैन कार्ड बनवा लीजिए, क्योंकि आज नहीं तो कल आपको पैन कार्ड तो बनवाना ही है और पैन कार्ड वैसे ही घंटे दो घंटे में आ जाता है आजकल, तो आप पैन कार्ड तुरंत बनवा लीजिए। बहुत सारे लोगों का एक सवाल ये भी था कि क्या फ़ोन के बदले हम पैसे ले सकते हैं? तो ऐसा तो नहीं हो सकता, लेकिन सरकार ने ये परमिशन दी है कि आप अपनी जेब से एक्स्ट्रा पैसे खर्च करके अच्छा फ़ोन ले सकते हैं और वहीं से लेना होगा आपको फ़ोन, उसी कंपनी के कर्मचारियों से जो वहाँ पर आप कैंप में मौजूद मिलेंगे, बाहर से नहीं ले सकते। तो ये कुछ सिस्टम यहाँ पर अभी चल रहा है। एक सबसे बड़ी परेशानी कि एसएमएस नहीं आया है तो क्या हमारा फ़ोन भी नहीं आएगा?
तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे दोस्त, एसएमएस नहीं आया है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका नाम लिस्ट में है, अगर आप स्टेटस चेक करते हो वहाँ पर आपको एलिजिबल बताया जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको हंड्रेड परसेंट फ़ोन मिलेगा। आपके पास एसएमएस आ जाएगा, एसएमएस नहीं आएगा तो आपको कॉल करके बुला लिया जाएगा, आपको किसी ना किसी तरीके से सूचित जरूर किया जाएगा। वहाँ पर कैंप में उन कर्मचारियों के पास बाकायदा एक लिस्ट है और उस लिस्ट से वो आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, आपको बुलाएंगे और वहाँ पर आपको फ़ोन मिलेगा ही मिलेगा। और आपका अगर लिस्ट में नाम है तो आप चले भी जाइए, जिस दिन वहाँ पर फ़ोन वितरित हो रहे हैं आपके क्षेत्र में, आपके क्षेत्र के लोग लेके आ रहे हैं, उस दिन आप चले जाइए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, फ़ोन मिल जाएगा। एसएमएस से ये नहीं है कि एसएमएस आएगा तो ही मिलेगा। बाकी जिन लोगों के पास पहला एसएमएस आ गया है उनके पास बहुत ही जल्द हो सकता है दूसरा एसएमएस आ जाए और बता दिया जाए कि आपका कैंप कहाँ पर है और किस डेट को कहाँ पर जाकर आपको mobile phone कलेक्ट करना है, mobile phone लेना है। तो आप थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। बाकी जिन लोगों के पास एसएमएस नहीं आया है, जो एलिजिबल है, तो घबराने की कतई ज़रूरत नहीं है। हमारे खुद के पास एसएमएस नहीं आया है, लेकिन हमारे मोबाइल नंबर वगैरह सही से अपडेट है। अगर अपडेट नहीं है तो वो अलग बात हो जाती है, आपको जन आधार कार्ड में मोबाइल नंबर सही से अपडेट करवा लेने चाहिए, चेक कर लेनी चाहिए। अगर आप चेक करते हो और वहाँ पर मोबाइल नंबर सही पाए जाते हैं और एसएमएस नहीं आया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आ ही जाएगा। नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लिस्ट में आप नाम चेक कर लीजिए, लिस्टें जारी हो चुकी है। आप ऑनलाइन वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर कैंप की जो सूचना देखते हो आप कि कैंप कहाँ पर है, वहाँ पर लिस्ट डाउनलोड का एक ऑप्शन रहता है, तो वहाँ से आप लिस्ट डाउनलोड कर लीजिए और उसमें अगर आपका नाम है तो आपको हंड्रेड परसेंट मोबाइल मिलेगा। अब मेरा पर्सनल ओपिनियन, अगर नेटवर्क कनेक्टिविटी की बात करें तो मुझे वोडाफोन का जो सिम है वो सबसे निचले स्तर का लगता है, तो वहाँ पर अगर जियो का ऑप्शन मिले तो आपको वही लेना चाहिए। बाकी हो सकता है आपके क्षेत्र में जियो का नेटवर्क अच्छा ना हो तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, तो अगर अच्छा है तो जियो का लीजिए, बाकी दूसरे नेटवर्क के भी ऑप्शन हो सकता है आपको देखने को मिले। लेकिन जितने भी कैंपों में मैंने देखे हैं, फुटेज निकाली है और वहाँ से इधर उधर जितने भी लोगों के हमें वीडियो मिले हैं, उन सब में वोडाफोन का सिम ही दिखाई दे रहा है। बाकी आपको क्या दिखाई दिया है, क्या आपने जियो का, एयरटेल का, दूसरे भी देखे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और हाँ, कोशिश की है कि आपके कुछ कन्फ्यूज़न क्लियर कर सकूँ। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ नया जानने को मिला होगा, कुछ कन्फ्यूज़न क्लियर हुए होंगे, वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर इन सवालों के अलावा भी अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। और अगर आपकी कोई राय है इस योजना से संबंधित, आप और कुछ बताना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।